दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का MGV study point YouTube channel में। तो दोस्तों आज की हमारी मिक्स क्वेश्चन सीरीज नंबर है 43। बात करेंगे 43 नंबर सीरीज और यह है कंप्यूटर की, जिसमें MCQ type total 20 question है। इससे पहले 42 सीरीज कंप्यूटर की अपलोड हो चुकी है, तो आप देख सकते हैं प्लेलिस्ट में कंप्यूटर के विभिन्न पार्ट से संबंधित वीडियो अपलोड किए हुए हैं, तो आप ज़रूर देख सकते हैं। और आज का जो हमारा वीडियो है ये माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ये पार्ट थ्री है। M S WORD का ये पार्ट थ्री नंबर वीडियो, इससे पहले M S WORD के दो वीडियो अपलोड हो चुके हैं, तो आप ये भी देख सकते हैं। बात करेंगे ये क्वेश्चन जो UPPCL JMRC exam based question है और सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहने वाले ये प्रश्न है, तो ज़रूर इस वीडियो को लास्ट तक देखें, लाइक शेयर भी करें और अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो ज़रूर इसे सब्सक्राइब भी करें, अपने फ्रेंड्स को भी फॉरवर्ड करते रहिए। तो चलिए बात कर लेते हैं आज के हमारे इन ट्वेंटी क्वेश्चन की। तो क्वेश्चन फर्स्ट आपके सामने स्क्रीन पे है और क्वेश्चन फर्स्ट में आपसे पूछा जा रहा है, क्वेश्चन फर्स्ट, सिलेक्टेड लाइन को अंडरलाइन करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं किसी भी लाइन को अगर आपने सेलेक्ट कर रखा है और उस लाइन के नीचे अंडरलाइन करनी है, तो यहाँ पे हमारा आंसर है option D, control plus U. Control plus U से आप अंडरलाइन कर सकते हैं, कंट्रोल प्लस बी से बोल्ड किया जाता है। और अब हम चलते हैं, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन सेकंड, क्वेश्चन सेकंड में सिलेक्टेड लाइन को डबल अंडरलाइन करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है। तो हम बात कर रहे हैं कि अगर आपने किसी भी टेक्स्ट को या लाइन को सिलेक्ट कर रखा है और यदि आप उसके नीचे डबल अंडरलाइन करना चाहते हैं तो यहाँ पे हमारा answer option C, control plus shift plus D, control plus shift plus D, जिसके माध्यम से हम डबल अंडरलाइन कर सकते हैं और कंट्रोल प्लस यू से सिंगल अंडरलाइन की जाती है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है थ्री। क्वेश्चन थ्री, इससे पहले अगर वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया तो जरूर इसे लाइक शेयर भी करें। और क्वेश्चन थ्री में बात करेंगे एक रेफरेंस से जो डॉक्यूमेंट के एक भाग की सूचना को दूसरे भाग में दिखाता है। एक रेफरेंस जो डॉक्यूमेंट के एक भाग से दूसरे भाग में उस सूचना को प्रदर्शित करता है वो कहलाता है, यहाँ पे हमारा answer option B cross reference, जो क्रॉस, क्रॉस रेफरेंस कहलाता है। और चलते हैं बात कर लेते हैं। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फोर। क्वेश्चन फोर में सिलेक्टेड लाइन को लेफ्ट अलाइनमेंट करने की शॉर्टकट कुंजी है। तो हम बात कर रहे हैं कि M S WORD में आपने किसी भी टेक्स्ट को सिलेक्ट कर रखा है और उसमें यदि आप लेफ्ट अलाइन करना चाहते हैं तो यहाँ पे हमारा answer option A control plus L, कंट्रोल प्लस एल से उस अलाइनमेंट को लेफ्ट अलाइनमेंट कर सकते हैं। और चलते हैं, बात कर लेते हैं तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फाइव। क्वेश्चन फाइव में पैराग्राफ या लाइन को सेंटर अलाइन करने के लिए किस कुंजी का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि कोई भी पैराग्राफ या लाइन है और उसको अगर आप सेंटर अलाइनमेंट करना चाहते हैं, किसी भी पेज के आप बीच में करना चाहते हैं, तो यहाँ पे हमारा आंसर है option B control plus E. Control plus E से हम किसी भी पैराग्राफ या लाइन को सिलेक्ट करके इसको सेंटर अलाइन कर सकते हैं। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सिक्स। इससे पहले आपने अगर कंप्यूटर के अन्य वीडियो नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। और next question number six, question six में M S Word 2010 का पहला मेन्यू कौन सा है? तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं M S Word 2010 की और इसके पहला मेन्यू की बात करें तो यहाँ पे हमारा आंसर ऑप्शन बी फाइल है। M S Word 2010 का पहला मेन्यू फाइल होता है। और चलते हैं इसी के साथ में अगले क्वेश्चन की ओर। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सेवन। क्वेश्चन सेवन जो कि आपके सामने स्क्रीन पे है और पूछा जा रहा है कि M S Word में सबसे नीचे जो स्क्रीन प्रदर्शित होती है उसे क्या कहा जाता है? M S Word में जो सबसे नीचे जो स्क्रीन प्रदर्शित होती है वो कहलाती है, और यहाँ पे हमारा answer option A status bar कहलाती है। M S Word में सबसे नीचे जो प्रदर्शित होने वाली जो स्क्रीन है वो स्टेटस बार कहलाती है। और चलते हैं, बात कर लेते हैं तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है एट। क्वेश्चन एट में M S Word में सबसे ऊपर दिखाई देने वाली बार को क्या कहा जाता है? हम बात कर रहे हैं M S Word की और M S Word में स्क्रीन पे जो सबसे ऊपर दिखाई देने वाली जो बार होती है वो टाइटल बार होती है। ऑप्शन बी टाइटल बार कहलाती है। और चलते हैं, बात कर लेते हैं तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है नाइन। क्वेश्चन नाइन आपके सामने स्क्रीन पे है। क्वेश्चन नाइन में पूछा जा रहा है कि फुट नोट और एंड नोट का उपयोग डैश के लिए किया जाता है। और यहाँ पे हम बात कर रहे हैं जो फुट नोट और एंड नोट होता है उसका प्रयोग किया जाता है और ऑप्शन ए रेफरेंस के लिए किया जाता है। जो फुट नोट और एंड नोट होता है उसका प्रयोग रेफरेंस के लिए किया जाता है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है टेन। क्वेश्चन टेन में डैश ग्राफिक आपकी सूचना और विचार दृश्य प्रेजेंटेशन है। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि डैश ग्राफिक आपकी सूचना और विचार का दृश्य प्रेजेंटेशन है और यहाँ पे हमारा answer option D smart ऑप्शन डी है smart art. Smart art graphic आपकी सूचना और विचार का दृश्य प्रेजेंटेशन है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है इलेवन। क्वेश्चन इलेवन में सिलेक्टेड लाइन का राइट अलाइनमेंट करने के लिए कौन सी शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं आपने किसी भी लाइन को सिलेक्ट कर रखा है और यदि उसका आप राइट अलाइन करना चाहते हैं तो यहाँ पे हमारा answer option A control plus R. Control plus R से हम किसी भी सिलेक्टेड टेक्स्ट का राइट अलाइन कर सकते हैं। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है ट्वेल्व। क्वेश्चन ट्वेल्व में सिलेक्टेड लाइन को जस्टिफाई अलाइनमेंट करने के लिए किस शॉर्टकट की का यूज किया जाता है? तो यदि आप किसी भी सिलेक्टेड लाइन को जस्टिफाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे हमारा आंसर है option D control plus J. Control plus J से सिलेक्टेड लाइन को जस्टिफाई अलाइन में किया जा सकता है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है थर्टीन। क्वेश्चन थर्टीन में गो टू कमांड की सहायता से डॉक्यूमेंट में डैश को दिए स्थान पर भेजा जा सकता है। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि गो टू कमांड की सहायता से डॉक्यूमेंट में कर्सर को दिए गए स्थान पर भेजा जा सकता है। यहाँ पे हमारा answer option A cursor. Cursor को गो टू कमांड की सहायता से डॉक्यूमेंट में दिए गए स्थान पर भेजा जा सकता है। और चलते हैं, बात कर लेते हैं। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फोर्टीन। क्वेश्चन फोर्टीन में डैश एक विषय सूची है जो डॉक्यूमेंट में अपने संबंधित रेफरेंस पेज के साथ उपस्थित होता है। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं डैश एक और हमारा आंसर है option D table of content. Table of content एक विषय सूची है जो डॉक्यूमेंट में संबंधित रेफरेंस पेज के साथ उपस्थित हो सकती है। और चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फिफ्टीन। क्वेश्चन फिफ्टीन में अंतिम कमांड के प्रभाव को नष्ट करने के लिए कौन सी कमांड होती है? तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं जो अंतिम कमांड है और उसके प्रभाव को नष्ट करने के लिए जो कमांड होती है option C undo. Undo command के माध्यम से हम किसी भी कमांड का जो प्रभाव है उसको नष्ट कर सकते हैं। किसी भी कमांड को हम कैंसिल कर सकते हैं। यदि आपने कोई कमांड दे रखी है और अनडू के माध्यम से आप उस कमांड को कैंसिल कर सकते हैं। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सिक्सटीन।
क्वेश्चन 16 में किस कमांड की सहायता से पूरे डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट किया जा सकता है? यदि आप किसी भी डॉक्यूमेंट यानी पूरे डॉक्यूमेंट को एक साथ सेलेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे हमारा answer option C select all. Select all के माध्यम से हम किसी भी डॉक्यूमेंट को पूरे पूरे को एक साथ में सेलेक्ट कर सकते हैं। और चलते हैं आगे, हमारे पास क्वेश्चन नंबर है 17। तो पहले हम क्वेश्चन को रीड कर लेते हैं। क्वेश्चन 17 में किस कमांड की सहायता से किसी भी टेक्स्ट या ग्राफिक को स्थायी रूप से हटाया जा सकता है? कि यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि किसी भी टेक्स्ट या ग्राफिक को हम स्थायी रूप से उसे हटाना चाहते हैं और यहाँ पे हमारा answer option A delete. Delete command की सहायता से हम किसी भी टेक्स्ट या ग्राफिक को स्थायी तौर पर उसे हटा सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं। और चलते हैं तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है 18। क्वेश्चन 18 आपके सामने स्क्रीन पे है और पूछा जा रहा है कि अपने टेक्स्ट को इंडेंट देने के लिए आप डैश टैब पर पैराग्राफ ग्रुप में डिक्रीज इंडेंट और इंक्रीज इंडेंट का उपयोग कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं अपने टेक्स्ट को जो इंडेंट देने के लिए टैब पर पैराग्राफ में डिक्रीज इंडेंट और इंक्रीज इंडेंट का उपयोग कर सकते हैं। और यहाँ पे हमारा आंसर है option B home. Home tab का प्रयोग कर सकते हैं। और चलते हैं बात कर लेते हैं तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है 19। क्वेश्चन 19 में फॉन्ट डायलॉग बॉक्स प्रदर्शित करने के लिए किस कुंजी का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं जो फॉन्ट डायलॉग बॉक्स शो करने के लिए जिससे शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है। और यहाँ पे हमारा आंसर है option A control plus D. Font dialog box को प्रदर्शित करने के लिए कंट्रोल प्लस डी कुंजी का उपयोग किया जाता है। और चलते हैं बात कर देते हैं तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है 20, जो इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन 20 में डॉक्यूमेंट बनाने के लिए डैश से विभिन्न प्रकार के विकल्प प्रदान करते हैं। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि डॉक्यूमेंट तैयार करना चाहते हैं तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है वो विभिन्न प्रकार के विकल्प प्रदान करते हैं। यदि आप किसी भी प्रकार के डॉक्यूमेंट तैयार करना चाहते हैं तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल है वो आपको विभिन्न प्रकार के विकल्प ऑप्शन उपलब्ध करवाता है, जिसके माध्यम से आप अपने डॉक्यूमेंट को अच्छी तरह तैयार कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ में वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, लाइक शेयर करने के लिए धन्यवाद और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए धन्यवाद। अभी तक अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स को भी फॉरवर्ड करते रहिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तब तक के लिए धन्यवाद।